विगत एक मई को दुर्गावती थाना छेत्र के करारी गाउं में जिस तरह मुस्लिम समदायदारा दलित हिंदू परिवार को बेरहमी से पीटा गया जिसका वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हुआ उसमें कैमूर के सभी हिंदू संक्टन दारा अपराधियों के खिलाप जानकारी के नुसार मुस्लिम समदायदारा पीडित परिवार के दस लोगों के उपर छेड़ खानी का केस दर्ज के रा दिया गया ताकि पीडित परिवार अपना केस वापस ना कर सके दलित परिवार दारा ये भी बताया गया कि मुस्लिम समदायदारा आए दिन हम लोगो को धमकी दी जा रही है जिसको लेकर आज पीडित परिवार कायमूर स्पी से मिल कर न्याय की गुहार लगा रहा है। मानेनिये एसपी साहब जो कैमूर से मिलने के लिए आए हुए थे और बता दें कि एक माई की घड़ना है जो मुस्लिम समुदाय द्वारा दोड़ा दोड़ा कर इन लोगों को पीटा गया और सोफल मीडिया पर वीडियो काफी देजी से आज भी वाइरल है। गाम आवत हैं तोहां लोगों को हर समस्या के समाधान का देजी घड़ा जामत आप जतना लोग भागल हुमाजा उन लोग के आरेष्ट कम करें। हमरे तरफ से वो लोग कुल जाने आरेष्ट अच्छा आप लोग के जो सयार के रहें जाओकराबाद तीन तारीक में आप लोग के ऊपर छेड़ानी के के दर्ज भाई। का अहां हम चारतारीक के आहि रहने जातौशनzd में अःट में ठाना में आव जातीन तीन तारीक के होगी रहे लेकिन चारतारीक के ताना में दिश्पी साहब कácbenके कुछ नाई बतावना कि नाई तोह रहा हूं उपर केस बाई जाए इस पीवाब से मिल कर फंदूस्ट बनी जाए आप लोग परिवार देखें यह परिवार है दिखाइए थोड़ा का तो इस पीवाब से मिल कर आप लोग आए हुए और माने इस पीवाब के दुबारा इन्ह अब नाइन भारत पेमूर आज आप लोग एज़्पी वाब से मिलने आये थे एसपी वाब ने क्या कहा कि घवडाजीं तोहन लोग जटना लोग हम गरीपतार कले तोहन लोग घवडाजा तनको मत हम तौहन लोग के संगे बाटिं एकरे बाद हमान का आपन परस्पार अरक देखिए काईमूर से प्रिंस सिंग की रिपोर्ट